कई सालों से चले आ रहे मुद्दे पर आखिरकार UGC ने अपना स्पष्टीकरण देते हुए एक लेटर, एक पत्र जारी कर दिया है। और क्या कहता है उस पत्र में आइए जानते हैं। देखिए, लेटर है आज ही का तेरह अप्रैल 2022 का। इसमें UGC कहता है कि भाई जो आपकी नई शिक्षा नीति आई थी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी 2020, उसके तहत हम क्या कर रहे हैं, एक आपका जो स्टूडेंट्स है उनके हित में एक और काम कर रहे हैं। और वो काम क्या है कि भाई बहुत सारे स्टूडेंट्स के डाउट होते थे कि भाई हमने UGC को मेल किया है, UGC को हमने आरटीआई लगाई है, या फिर 2012 का लेटर है, हम ये दे के आए हैं कि एक टाइम में आपने दो कोर्स किए हैं या फिर जो लोग कर रहे हैं चोरी छिपके जहाँ कहीं से भी, तो क्या वो वैलिड हैं, क्या वो एलिजिबल हैं। तो आखिरकार UGC एकदम क्लियरली UGC ने कहा है कि भाई देखिए यहाँ पे आप देखिए सबसे नीचे वाली line, In view of above, UGC has framed the guidelines for pursuing two academic programs simultaneously which are attached herewith. इससे पहले हमने जब UGC को एक आरटीआई लगाई थी तो उस टाइम पे UGC ने हमसे कहा था उस आरटीआई के रिप्लाई में कि UGC has not framed any rule regulation, यानी कि इस बारे में, इसके संदर्भ में UGC ने कोई रूल रेगुलेशन नहीं बनाया, कोई गाइडलाइन जारी नहीं की। लेकिन अब UGC कहता है कि हाँ, एक बंदा दो कोर्स कर सकता है एक साथ में। आप ये बात याद रखना कि भाई दो ही कोर्स कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। आगे पूरी तरह से क्या कहता है UGC, यानी कि एक बार अच्छी तरह देख लेते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने लिखा है guidelines for pursuing two academic programs simultaneously. तो देखिए अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं, बैकग्राउंड इन्होंने पृष्ठभूमि यहाँ पे बताई है कि भाई हमने क्यों ये रूल बनाया है। तो इन्होंने कहा है कि भाई हम भी चाहते हैं कि हमारा देश आगे बढ़े, हमारे जो जवान हैं, युवा हैं, स्टूडेंट्स हैं, तो वो भी अपना जो पढ़ाई है ज़्यादा पढ़ाई कर सके और जिस चीज़ में भी उनका इंटरेस्ट है तो वो अपना जिस भी कोर्स, जो भी कोर्स करना चाहते हैं, कम समय में दो कोर्स करना चाहते हैं तो वो भी आपका कर सकते हैं। इन्होंने कहा है कि issue of allowing the students to pursue two academic program simultaneously has been examined by the commission keeping in view the proposals envisaged in the National Education Policy NEP 2020, which emphasizes the need to facilitate multiple pathways to learning involving both formal and non-formal education modes. तो ये अच्छी बात है, स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अच्छा कदम UGC ने उठाया है। और UGC ने क्या गाइडलाइंस बनाई है ये देखिए, इन्होंने नीचे लिखा है ऑब्जेक्टिव जिसके क्या क्या हैं, तो आप ये देख सकते हैं। To allow the students to pursue two academic programs, वही बात बोल रहे हैं दोबारा, लेकिन आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि UGC ने क्यों ये नियम बनाया है।
आगे चलते हैं, इम्पोर्टेंट क्या है, ये तो बात हो गई कि भाई अब हम कर सकते हैं, लेकिन जिन लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है उनके लिए क्या है। तो नंबर एक पे इन्होंने कहा है, देखिए कि a student can pursue two full time academic programs in physical mode provided that in such cases class timings for one program do not overlap with the class timing for the of the other program. तो इन्होंने यहाँ पे साफ साफ कहा है कि भाई आप रेगुलरली रेगुलर मोड से एक टाइम में दो आप क्लास ले सकते हैं, दो कोर्स आप कर सकते हैं, लेकिन आपको एक बात याद रखनी है, वो बात ये होनी चाहिए कि दोनों की जो क्लास की टाइमिंग है ना वो डिफरेंट होनी चाहिए। यानी कि कई होते हैं कि भाई मॉर्निंग में लगती है तो दूसरे की आपकी इवनिंग में होनी चाहिए, या फिर आपका जैसे भी है टाइमिंग टाइमिंग जो है उनकी मैच नहीं होनी चाहिए। आगे कहते हैं student can pursue two academic programs, one in full time physical mode and another in open और डिस्टेंस लर्निंग, तो या फिर ऑनलाइन। तो आप एक रेगुलर कर सकते हैं, दो रेगुलर कर सकते हैं, या फिर एक रेगुलर एक डिस्टेंस से कर सकते हैं। आगे फिर क्या कहता है जो इम्पोर्टेंट आप लोगों के लिए है, भाई देखो एक साफ साफ नंबर पाँच पे बोल रहे हैं, those guidelines shall come into effect from the date of their notification by UGC no. तो इन्होंने कहा है कि भाई ये नियम उसी दिन से लागू हो जाएगा जब ये नोटिफिकेशन आएगा। तो आज तेरह अप्रैल, आज से ये नियम लागू हो चुका है। अब आप दो कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। अब बात यह कि इससे पहले जिन लोगों ने एडमिशन लिया था उनके लिए क्या है, तो ugc कहता है note retrospective benefit can be claimed by the students who have already done two academic program simultaneously prior to the notification of these guidelines. तो जिन लोगों ने इससे पहले डिग्री डिप्लोमा एक साथ में किए हैं वो यहाँ पे क्या है एलिजिबल नहीं होंगे, लेकिन Ssc jht में ऐसा होता है क्योंकि 2020 का जो Ssc jht था उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बहुत सारे कैंडिडेट्स एलिजिबल पाए गए थे। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, अब कर लिया तो कर लिया, आप क्या कर सकते हैं। और जो अभी कर रहे हैं तो वो भी करते रहिए, और जो करेंगे उनको तो कोई दिक्कत ही नहीं है। आगे कहता है above guidelines shall be applicable only to the students pursuing academic programs other than PhD program. PhD program को छोड़कर आप बीए करो, बीएससी करो, एमए करो, एमएससी करो, एमकॉम करो, एम एमफिल भी कर सकते हो, पीएचडी को छोड़ देना बस, ठीक है। तो ये यहाँ पे ugc ने दो पेजों में इतनी अच्छी बात कही है। तो अब आपके जो डाउट्स आते थे बार-बार इधर-उधर पूछना, तो आई थिंक अब वो क्लियर हो चुके होंगे। और ugc ने कि ये बहुत ही अच्छा कदम उठाया है स्टूडेंट्स के लिए, तो ये अच्छी बात है। अब देखते हैं कि आगे कितने कोर्सेज होते हैं, और कंपटीशन तो भाई सीधी सी बात है बढ़ेगा ही। खैर जो भी है ugc का एक अच्छा कदम था, और आशा करते हैं आप सभी के जो डाउट्स थे regarding two courses simultaneously pursuing, तो ये आपके क्लियर हो चुके होंगे।